परम्पवित्र स्रावण का महिना और स्रावण के महिने में शुक्ल पक्षी की योतिथी होती है जिसको पंचमी तिथी कहते हैं जिसमें नाग पंचमी का पावन पर्व होता है कहीं कहीं पर इसको गुडिया सब्द से भी जाना जाता है छोटे-छोटे से बच्चे छोटी-छोटी कपड़ों की गुडिया बना करके खेलने वाली जो गुडिया होती हो बना करके और उसमें गेहूं उबाल करके, चने उबाल करके, उसके अंदर रख करके और बच्चे उनको डालने के लिए जाते हैं फिर उनको पीटना होता है ऐसी प्रथाएं है अलग-अलग जगे की उत्तर प्रदेश के अंतरगती ये प्रथाएं भी है और अन जगे भी ये प्रथाएं होती है तो इस दिन जूला भी जूला जाता है जूला जूले की भी प्र प्रारंब हो रही है और पंच्मी तित्री की समाप्ति तीन अगस्तव दो हजार बाईस को प्रा टेकाल पाचवचंच बच करके 45 मिनट से प्रारंब हो करके 8 वच करके 24 मिनट तक ये वरत रहेगा इस वरत की कुल अवधी का जो शमय है 2 घंटे 45 मिनट का समय रहेगा आप इस शमय भगवान शिव की नागे देवता की पूजा करिएगा नागे देवता को आजिके दिन दूद ही इत्यादी चढ़ाने का विधान भी है कि जहां पर नागे देवता होते हैं उनके बिल के पास में जा करके आपको दूद चढ़ा करके आना चाहिए घरों में घरते दूर जा करके खेतों में जो इस्थान होते वहाँ पर दूद डाल करके आना चाहिए और इस तरह से कालशर पुदोस के जो जातक है उनको भी आज के दिन शिव मंदिर में जा करके भगवान शिव की पूजा नागदेवता की पूजा करनी चाहिए अधिक जानकारी के लिए आप हमसे संपर्ख कर सकते हैं पुना भी दूँगा एक नए वीडियो में तब तक के दिए दिए जाज़ जाय माता दी जाय मागंगे